गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम बीए पार्ट फर्स्ट के प्रथम प्रश्न पत्र प्रमुख राजनीति विज्ञान के मूल आधार में राजनीति विज्ञान के स्वरूप या राजनीति विज्ञान की प्रकृति के बारे में अध्ययन करेंगे। राजनीति विज्ञान की प्रकृति के संबंध में दो बातें कही जाती हैं। एक है राजनीति विज्ञान विज्ञान है और दूसरी बात है राजनीति विज्ञान एक कला है। राजनीति विज्ञान विज्ञान है या नहीं, इसके संबंध में राजनीति विज्ञान में विरोधाभास दिखाई देता है। कुछ राजनीतिक विचारक राजनीति विज्ञान को विज्ञान मानते हैं और कुछ विचारकों का मानना है कि राजनीति विज्ञान को हम कला के रूप में स्वीकार कर सकते हैं, यानी राजनीति विज्ञान कला है। राजनी राज बकल, काम्टे, मोस्का, बर्क आदि इसे विज्ञान नहीं मानते हैं। हॉब्स, ब्राइस, फाइनर, जेलिनेक इसे विज्ञान मानते हैं। राजनीति विज्ञान विज्ञान नहीं है या राजनीति विज्ञान की वैज्ञानिकता के विरुद्ध कुछ तर्क दिए जाते हैं। इस संबंध में विचारक यह कहते हैं कि विज्ञान ज्ञान की वह शाखा है जिसमें कार्य कारण का हमेशा निश्चित संबंध पाया जाता है, जिसके द्वारा जिसमें शाश्वत तत्व होते हैं और इस आधार पर राजनीति विज्ञान विज्ञान नहीं है। इस संबंध में कुछ तर्क दिए जाते हैं जो कि राजनीति विज्ञान को विज्ञान नहीं मानते हैं। पहला है सर्वमान्य तथ्यों का अभाव। राजनीति विज्ञान में सर्वमान्य तथ्यों का अभाव है। जैसे हम प्राकृतिक विज्ञानों में देखते हैं कि गुरुत्वाकर्षण की शक्ति है या दो और दो जोड़े जाएंगे तो चार ही आएगा, या यह एक सर्वमान्य सत्य है, एक सर्वमान्य तथ्य है। राजनीति विज्ञान में इस तरह के सर्वमान्य तथ्य हमें दिखाई नहीं देते। जैसा हम देखते हैं राजनीति विज्ञान में अगर दलीय व्यवस्था की बात आती है तो कुछ लोग एक दलीय शासन को मान्यता देते हैं, कुछ लोग कहते हैं कि द्विदलीय प्रणाली अच्छी है, कुछ बहुदलीय प्रणाली की बात करते हैं। यानी कि इस तरह का सर्वमान्य तथ्य राजनीति विज्ञान में हमें दिखाई नहीं देता है। दूसरा है कार्य और कारण में निश्चित संबंध का अभाव। राजनीति विज्ञान में कार्य और कारण में निश्चित संबंध का अभाव है, यानी कि यह कार्य क्यों हुआ उसके पीछे कोई भी एक निश्चित कारण राजनीति विज्ञान में हमें दिखाई नहीं देता है। जैसे पानी भाप बनकर उड़ गया तो उसके पीछे निश्चित कारण है कि उसे इतनी पर्याप्त मात्रा में हीट मिली कि वो भाप बनकर उड़ गया। लेकिन राजनीति विज्ञान में कांग्रेस की हार क्यों हुई, उसके पीछे एक निश्चित कारण हम नहीं बता सकते। नेक्स्ट है पर्यवेक्षण और परीक्षण का अभाव। राजनीति विज्ञान में हम कोई प्रयोग करके नहीं दिखा सकते, कोई परीक्षण हम राजनीति विज्ञान में नहीं कर सकते। प्राकृतिक विज्ञान में कोई भी बात साबित करने के लिए प्रयोग किया जाता है, लेकिन राजनीति विज्ञान में इसका अभाव है। नेक्स्ट है मानव स्वभाव की परिवर्तनशीलता। राजनीति विज्ञान में जो अध्ययन किया जाता है वो मानव के साथ किया जाता है और मानव का स्वभाव परिवर्तनशील होता है। आज वो किसी बात पर गुस्सा है, कल वो किसी बात पर प्रसन्न हो सकता है, तो उसके स्वभाव की परिवर्तनशीलता रिजल्ट को भी प्रभावित करती है। जबकि प्राकृतिक विज्ञान निर्जीव विषयों पर एक्सपेरिमेंट करता है या निर्जीव विषय उसके हैं और उनका स्वभाव नहीं बदलता है। नेक्स्ट है अचूक माप की कमी। राजनीति विज्ञान मनुष्य के स्वभाव को, गुस्से को या उसकी प्रसन्नता को माप नहीं सकता है, लेकिन प्राकृतिक विज्ञानों में कितना उसकी लंबाई है, कितनी ऊंचाई है, कितना भार है, इसे नापा जा सकता है। नेक्स्ट है भविष्यवाणी नहीं। राजनीति विज्ञान में कोई भविष्यवाणी नहीं की जाती है और जैसा बर्क कहते हैं कि राजनीति शास्त्र में घोषणा करना बेवकूफ़ी है। नेक्स्ट है एकमतता का अभाव या परिभाषा और क्षेत्र के संबंध में मतभेद। यहाँ तो हम जैसे हमने इसे पूर्ववर्ती व्याख्यान में पढ़ा कि परिभाषा और विषय वस्तु के संबंध में भी अलग-अलग बातें कही जाती हैं। कोई कहता है कि राजनीति विज्ञान की जो परिभाषा है वो राज्य का अध्ययन है, कोई सरकार के अध्ययन की बात करता है। नेक्स्ट है राजनीति विज्ञान में अध्ययन आत्मपरक है, वस्तु परक नहीं, अतः तटस्थ अध्ययन संभव नहीं है। राजनीति विज्ञान में जो अध्ययन किया जाता है वो वस्तु पर नहीं व्यक्ति पर है, यानी वो अध्ययन आत्मपरक है, वस्तु परक नहीं। इसीलिए राजनीति विज्ञान में जो अध्ययन है वो तटस्थ नहीं होता। तो इन तर्कों के आधार पर राजनीति विज्ञान को विज्ञान नहीं माना जा सकता। जैसे बकल कहते हैं ज्ञान की वर्तमान अवस्था में राजनीति विज्ञान को विज्ञान मानना तो बहुत दूर रहा, यह तो कलाओं में भी पिछड़ी हुई कला है। मैटलैंड का कहना है जब मैं राजनीति विज्ञान के परीक्षण प्रश्नों को देखता हूँ तो मुझे प्रश्नों के लिए नहीं शीर्षक के लिए खेद होता है, यानी राजनीति विज्ञान को विज्ञान नहीं माना जा सकता। नेक्स्ट है राजनीति शास्त्र की वैज्ञानिकता। कुछ विचारक यह मानकर चलते हैं कि राजनीति विज्ञान एक प्राकृतिक विज्ञान तो नहीं है, लेकिन हम इसे एक सामाजिक विज्ञान की श्रेणी में रख सकते हैं। जैसे कि गार्नर कहते हैं एक विज्ञान किसी विषय से संबंधित उस ज्ञान राशि को कहते हैं जो विधिवत पर्यवेक्षण, अनुभव एवं अध्ययन के आधार पर प्राप्त की गई हो और जिसके तथ्य परस्पर संबद्ध, क्रमबद्ध और वर्गीकृत हो। यानी विज्ञान हम उस ज्ञान को कहते हैं जो क्रमबद्ध हो, जो व्यवस्थित अध्ययन हो और इस आधार पर हम राजनीति विज्ञान को विज्ञान मान सकते हैं और इस संबंध में कुछ तर्क दे सकते हैं जो कि इस प्रकार है। पहला है, राजनीति विज्ञान ज्ञान का क्रमबद्ध और व्यवस्थित अध्ययन है। यानी राजनीति विज्ञान ज्ञान का क्रमबद्ध और व्यवस्थित अध्ययन है। जैसे हम राजनीति विज्ञान में राज्य के अतीत, वर्तमान और भविष्य का अध्ययन करते हैं, राज्य की प्रकृति का अध्ययन करते हैं, राज्य के स्वरूप का अध्ययन करते हैं, तो इस रूप में चूंकि ज्ञान का क्रमबद्ध और व्यवस्थित अध्ययन है, इसलिए राजनीति विज्ञान विज्ञान है। सेकंड है, अध्ययन सामग्री की प्रकृति में स्थायित्व और एकरूपता। कुछ परिस्थितियों में मनुष्य का व्यवहार एक सा होता है, जिसे हम मानते हैं कि अगर आर्थिक शोषण राज्य करता है तो निश्चित रूप से व्यक्ति के द्वारा विरोध किया जाता है। नेक्स्ट है सर्वमान्य तथ्य। कुछ नहीं तो नहीं, लेकिन कुछ सर्वमान्य तथ्य राजनीति विज्ञान में भी मिलते हैं। कार्य और कारण में संबंध। विशेष घटना में जनता का शोषण हो तो क्रांति होती है, यानी हम किस कार्य के पीछे मुख्य क्या कारण है यह भी बता सकते हैं। पर्यवेक्षण और परीक्षण संभव। हम प्रयोगशाला के माध्यम से तो नहीं, लेकिन दो व्यवस्थाओं की तुलना के आधार पर पर्यवेक्षण और परीक्षण कर सकते हैं। जैसे संस्थात्मक शासन क्यों श्रेष्ठ है अध्यक्षात्मक के मुकाबले, तो हम भारत और ब्रिटेन, भारत की तुलना अमेरिका से या ब्रिटेन की तुलना अमेरिका से कर सकते हैं और साबित कर सकते हैं कि संस्थात्मक शासन अध्यक्षात्मक से श्रेष्ठ है। भविष्यवाणी की क्षमता। हम निश्चयपूर्वक भविष्यवाणी तो नहीं करते, लेकिन संभावना व्यक्त कर सकते हैं। जैसे हम एग्जिट पोल देखते हैं कि किसकी सरकार बनेगी, तो कई बार वह भविष्यवाणियाँ बिल्कुल सही साबित होती हैं। राजनीति विज्ञान आदर्शात्मक विज्ञान है, यानी राजनीति विज्ञान को हम एक आदर्शात्मक विज्ञान के रूप में देख सकते हैं। कुल मिलाकर हम यह कह सकते हैं कि राजनीति विज्ञान को हम प्राकृतिक विज्ञान तो नहीं कह सकते, लेकिन रा, राजनीति विज्ञान को हम सामाजिक विज्ञान की श्रेणी में रख सकते हैं। जैसे बर्नार्ड शाह कहते हैं, इस विज्ञान के बिना मानव सभ्यता की रक्षा नहीं हो सकती है। यानी ये जो विज्ञान है ये एक ऐसा विज्ञान है जिसके बिना जो मानव सभ्यता है वह विकसित प्रमुख रूप से नहीं हो सकती। तो इस रूप में हम इसे एक प्राकृतिक विज्ञान के रूप में तो नहीं, जैसा शत प्रतिशत निर्णय प्राकृतिक विज्ञानों में होता है फिजिक्स केमिस्ट्री में, वैसा तो नहीं, लेकिन एक सामाजिक विज्ञान की श्रेणी में हम राजनीति विज्ञान को रख सकते हैं। नेक्स्ट है राजनीति विज्ञान कला।
राजनीति विज्ञान की प्रकृति के संबंध में दूसरी बात जो कही जाती है वो यह है कि राजनीति विज्ञान कला है। प्लेटो अरस्तु राजनीति विज्ञान को कला मानते हैं और इस संबंध में इनके द्वारा यह माना गया है कि राजनीति विज्ञान कला है। कुछ विचारक मानते हैं कि विषय की प्रकृति या तो विज्ञान हो सकती है या कला, दोनों नहीं, जबकि हम यह मानते हैं कि राज, जो हमने अभी पूर्ववर्ती तर्क दिए उस आधार पर हम कह सकते हैं कि राजनीति विज्ञान विज्ञान है और ये जो हम तर्क देंगे इसके आधार पर हम ये साबित कर पाएंगे कि राजनीति विज्ञान कला है। जैसे कि विलियम एस्लिंगर कहते हैं, विज्ञान और कला का परस्पर विरोधी होना आवश्यक नहीं है, कला विज्ञान पर आधारित होती है। राजनीति विज्ञान अपनी प्रकृति से कला है। राजनीति विज्ञान कला है या नहीं, यह बात साबित करने के लिए हम पहले देखेंगे कि हम कला किसे कहते हैं। वस्तुस्थिति में कला ऐसे ज्ञान को कहा जाता है जिसका उद्देश्य मानव जीवन को सुंदर और सुखी बनाना होता है, यानी जो मानव को श्रेष्ठ बनाती है वह कला है। और जैसे वह विषय जो सैद्धांतिक ज्ञान को व्यवहार में लागू करता है उसे हम कला कहते हैं। वह विषय जो मूल्यात्मक होता है, सत्यम शिवम सुंदरम को स्वीकार करता है, वह कला है। और राजनीति विज्ञान में ये दोनों लक्षण पाए जाते हैं, यानी राजनीति विज्ञान निर्माण, श्रेष्ठता और कल्याण करता है, इसीलिए हम राजनीति विज्ञान को कला कहते हैं। और कुछ तर्कों के आधार पर हम ये साबित कर पाएंगे कि राजनीति विज्ञान कला है। पहला तर्क है व्यक्ति एवं श्रेष्ठ जीवन की अभिव्यक्ति। राज्य श्रेष्ठ जीवन के लिए आया है, राज्य के बिना व्यक्ति के जीवन की कल्पना नहीं है। और इस चूंकि इस आधार पर, यानी श्रेष्ठ जीवन चूंकि राज्य देता है और श्रेष्ठ जीवन कला है, इस आधार पर हम राजनीति विज्ञान को कला मान सकते हैं। सेकंड है ज्ञान की अभिव्यक्ति मानव कल्याण के लिए। कला का उद्देश्य है कि ज्ञान की अभिव्यक्ति या ज्ञान को लाने का जो कार्य होता है उसका मूल उद्देश्य मानव का कल्याण करना है। और चूंकि ऐसा राज्य के द्वारा किया जाता है, मनुष्य के कल्याण के लिए कार्य करता है राज्य, इस रूप में हम राजनीति विज्ञान को कला मान सकते हैं। नेक्स्ट है व्यक्ति एवं श्रेष्ठता की प्राप्ति। कला का उद्देश्य निरंतर व्यक्ति को या कला का उद्देश्य निरंतर उच्चतर की ओर ले जाना है, मानव का कल्याण करना है। कला उत्कृष्ट की ओर ले जाती है, राज्य भी उच्चतर स्थिति की ओर ले जाता है और इस रूप में हम राज्य को कला मान सकते हैं। यानी राज्य में रहकर, समाज में रहकर व्यक्ति सद्गुण सीखता है। बिना ज्ञान के सद्गुण की प्राप्ति नहीं है, बिना ज्ञान के कोई विकास नहीं है। इस रूप में कला का उद्देश्य कल्याणकारी होता है और राज्य इस अर्थ में मानवीय कल्याण की श्रेष्ठ कृति है। राज्य मानव का कल्याण करना चाहता है, राज्य कल्याणकारी संस्था है। इस रूप में भी हम राजनीति विज्ञान को कला मान सकते हैं। नेक्स्ट है व्यक्ति और श्रेष्ठ विवेक की अभिव्यक्ति। कला का संबंध बुद्धि, विवेक, मानवीय आत्मा और चेतना से है। राज्य को मानव आत्मा, मानव चेतना और मानव बुद्धि का परिणाम माना गया है। यानी राज्य मानव आत्मा में विद्यमान गुणों को प्रमुख रूप से परिष्कृत करती है। राज्य और समाज में व्यक्ति का यह गुण प्रकट होता है। इस अर्थ में राजनीति विज्ञान राज्य और समाज का अध्ययन करता है। राज्य और सरकार की श्रेष्ठता और कार्यों की औचित्यता को प्रदर्शित करता है और इस रूप में भी हम राजनीति विज्ञान को कला मान सकते हैं। नेक्स्ट है व्यक्ति के विचारों का वैचारिक समन्वय। कला जीवन के विविध पक्षों के बीच समन्वय स्थापित करती है। जीवन की पूर्णता के लिए आवश्यक है सभी पक्षों के बीच सामंजस्य हो और समन्वय स्थापित हो। यह समन्वय राज्य और समाज में रहकर ही संभव है। तो इस रूप में भी हम राजनीति विज्ञान को कला कह सकते हैं। निष्कर्ष रूप में यह कहा जा सकता है कि राजनीति विज्ञान कला और विज्ञान दोनों हैं। विज्ञान इसलिए है क्योंकि इसकी पद्धति वैज्ञानिक है, यह कार्य और कारण में संबंध स्थापित करता है, और कला इसलिए है क्योंकि यह व्यक्ति के कल्याण पर आधारित है, व्यक्ति को श्रेष्ठ जीवन देने का कार्य करता है। इस रूप में हम राजनीति विज्ञान को विज्ञान और कला दोनों मान सकते हैं। नेक्स्ट है राजनीति विज्ञान के परंपरावादी दृष्टिकोण और आधुनिक दृष्टिकोण में अंतर। हमने राजनीति विज्ञान की परिभाषा, राजनीति विज्ञान का क्षेत्र और राजनीति विज्ञान की प्रकृति के दो दृष्टिकोण देखे, परंपरागत और आधुनिक। इन दृष्टिकोणों में कुछ अंतर हमें दिखाई देते हैं जो कि इस प्रकार हैं। पहला है राजनीति विज्ञान की परिभाषा के संबंध में अंतर। परंपरागत राजनीति विज्ञान केवल राजनीति विज्ञान को राज्य और सरकार से संबंधित रखता है, जबकि आधुनिक राजनीति विज्ञान शक्ति, प्रभाव, सत्ता से संबंधित है। नेक्स्ट है विषय क्षेत्र के संबंध में अंतर।
परंपरागत दृष्टिकोण राजनीति विज्ञान को राज्य सरकार, समस्याओं, अंतर्राष्ट्रीय संगठन इनसे संबंधित रखता है, जबकि आधुनिक दृष्टिकोण शक्ति, नियंत्रण, प्रभाव, राजनीतिक व्यवस्था इन सबसे संबंधित रखता है। नेक्स्ट है प्रकृति के संबंध में अंतर। प्राचीन राजनीति विज्ञान राजनीति विज्ञान को विज्ञान नहीं मानता है, वह केवल इसे एक आदर्शवादी व्यवस्था के रूप में स्वीकार करता है, जबकि आधुनिक दृष्टिकोण राजनीति विज्ञान को विज्ञान मानता है। नेक्स्ट है अध्ययन पद्धतियों में अंतर। परंपरागत जो अध्ययन पद्धति हैं वे ऐतिहासिक, दार्शनिक और कानूनी हैं, जबकि जो आधुनिक अध्ययन पद्धति हैं वह तुलनात्मक, व्यवहारवाद, विकासवाद को मान्यता देती है। नेक्स्ट है मूल्यों के संबंध में अंतर। परंपरागत राजनीति शास्त्री या राजनीतिक विचारक मूल्यों के संबंध में आस्था रखते हैं, आदर्श और नैतिकता में विश्वास करते हैं, जबकि आधुनिक राजनीति विज्ञान यह मानकर चलता है कि अगर हम अपने विषय को विज्ञान बना देना चाहते हैं तो हमें राजनीति विज्ञान को मूल्य रहित करना होगा। नेक्स्ट है उद्देश्यों में अंतर। जो परंपरागत दृष्टिकोण है वह श्रेष्ठ जीवन की प्राप्ति के लिए प्रयास करता है, आदर्श को मान्यता देता है और आधुनिक दृष्टिकोण यथार्थ को मान्यता देता है, वह तकनीक पर जोर देता है। नेक्स्ट है अलगाव और समग्रता में अंतर। परंपरागत दृष्टिकोण अपने आप को केवल राजनीतिक दृष्टिकोण तक सीमित मानता है, यानी उसका मानना है कि राजनीति विज्ञान का संबंध केवल मात्र राजनीति से संबंधित है, उसका और दूसरी स्थितियों से कोई लेना देना नहीं, जबकि आधुनिक दृष्टिकोण समग्रता पर बल देता है, वह अंतर अनुशासनात्मक अध्ययन को मान्यता देता है। राजनीति यह मानकर चलता है कि राजनीति विज्ञान में हमें राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक इन सभी स्थितियों का अध्ययन करना होगा। नेक्स्ट है ऐतिहासिक एवं वैज्ञानिक पद्धतियों के प्रयोग में अंतर। आधुनिक दृष्टिकोण सांख्यिकी, सर्वेक्षण, गणितीय नमूनों के प्रयोग पर भी बल देता है, जैसे हम आगे पढ़ेंगे व्यवहारवादी उपागम। यह मानकर चलता है कि हमें इन सब अपनी अच्छी अच्छी टेक्निक्स को अपनाकर राजनीति विज्ञान में अध्ययन करना होगा, जबकि परंपरागत दृष्टिकोण इसे मान्यता नहीं देता है। नेक्स्ट है तथ्यों की सार्थकता में भिन्नता। परंपरागत दृष्टिकोण में तथ्य संकलित तो किए जाते हैं पर उन्हें व्यवस्थित नहीं किया जाता, जबकि आधुनिक दृष्टिकोण यह मानकर चलता है कि हमें सही रूप में तथ्यों को संकलित करना चाहिए, सही रूप में तथ्यों को व्यवस्थित करना चाहिए और फिर उसका अध्ययन करना चाहिए। नेक्स्ट है संभावना एवं निश्चितता में अंतर। परंपरागत दृष्टिकोण संभावना की बात करता है, वह अनुमान कल्पना पर आधारित है, जबकि आधुनिक दृष्टिकोण जो कहना चाहता है वह निश्चित अध्ययन के दृष्टिकोण से कहना चाहता है। वो यह मानकर चलता है कि राजनीति विज्ञान में जो भी हम अध्ययन कर रहे हैं वह सुनिश्चित होना चाहिए और इस तरह से ये दोनों दृष्टिकोण अलग अलग हैं और इन दोनों दृष्टिकोण के संवेद को, इन दोनों दृष्टिकोणों के मिले जुले रूप को ही हम राजनीति विज्ञान कहते हैं। धन्यवाद।